सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Defence Point पर। और हमारे आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं Coast Guard Navik Exam की प्रिपरेशन के लिए जीके और साइंस के मिक्स क्वेश्चंस का एक स्पेशल सेशन। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा और आपका स्कोर कितना रहता है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो बिना किसी देरी के। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि सालार जंग संग्रहालय कहाँ पर स्थित है, यानी कि where is the Salar Jung museum situated. Options दिए गए हैं पटना, हैदराबाद, लखनऊ या फिर मुंबई। नेवी एमआर एग्जाम में प्रीवियस ईयर्स में आ चुका है तो आपके लिए भी स्पेशल हो जाता है। तो देखिए सालार जंग संग्रहालय जो है ये आपका हैदराबाद में स्थित है। तो यहाँ पर हमारा इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हैदराबाद। अब इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो देखिए सालार जंग संग्रहालय जो है वो एशिया का सबसे बड़ा और पुराना संग्रहालय है। इस संग्रहालय का मुख्य आकर्षण जो है वो उसकी एक तरीके से संगीतमय घड़ी लगी हुई है उसमें वो है, ठीक है। तो ये जो है हमारे लिए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है option number B Hyderabad. Clear हो गया। चलिए चाहूँगा Unacademy के बारे में। Unacademy आप लोगों के लिए लेकर के आया है one stop destination for NDA, air force XY and navy exam, जिसमें कि बहुत कुछ आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मैं थोड़ा इसके बारे में एक्सप्लेन कर देता हूं। तो दोस्तों इसमें जो है आप लोगों को daily free live test, hundred plus free special classes और इसके अलावा जो है आपको आपके सब्जेक्ट के regarding dedicated doubt clearing session भी दिए जाएंगे। और जिस एग्जाम की भी आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो उसके रिगार्डिंग जो है आप लोगों को अनलिमिटेड प्रैक्टिस सेट दिए जाएंगे जिसकी आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो। इसके अलावा भी जो है आप लोगों को उन एग्जाम्स के रिगार्डिंग ढेर सारा स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड किया जाएगा। और अगर आप लोग एनडीए एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इसमें जो है आपको रिटर्न के साथ में एसएसबी एग्जाम की भी प्रिपरेशन करवाई जाएगी, जिससे कि आप लोग एनडीए, एयरफोर्स एक्सवाई और नेवी के रिटर्न को आसानी से क्वालिफाई कर लो। और दोस्तों साथ ही में जो है Unacademy के द्वारा दो नए बैच भी शुरू किए जा रहे हैं, जो कि आपके हैं विक्रांत इंडियन नेवी और अग्नि एनडीए। इन दोनों कोर्सेज को जो है 25 अगस्त से शुरू किया जा रहा है, जिनमें डिफेंस के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा आपको यहाँ पे पढ़ाया जाएगा। तो अगर आप लोग इन कोर्सेज में इनरोल करना चाहते हो तो आप लोगों को सिंपली Unacademy का लर्नर ऐप इंस्टॉल कर लेना है और उसमें सिंपली आपको रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर करने के बाद में आपसे पूछा जाएगा चूज़ कोर्स। तो कोर्स में जो है दोस्तों आपको डिफेंस की कैटेगरी में एनडीए, एयरफोर्स एक्सवाई और नेवी को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों आपको गेट Subscription के बटन के ऊपर क्लिक करना है और वहाँ से जो है एक Subscription प्लान को चूज़ कर लेना है। उसके बाद जो है आपसे पूछा जाएगा एक Refferal Code. तो Refferal Code में दोस्तों आपको DEFENCEPOINT ज़रूर से डाल देना है, जिससे कि अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को आप लोगों को मिल जाएगा। तो इस तरीके से जो है आप लोग Unacademy के इन कोर्सेज में इनरोल कर सकते हो। सारी लिंक्स जो है आप लोगों को हमारे इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है।
तो अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो, और यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि बारिश की बूंदें गोलाकार होने के पीछे का रीज़न क्या है, यानी कि जो वाटर ड्रॉप्स होती है वो आपके स्पेरिकल शेप की क्यों होती है, ठीक है। तो इसके पीछे का रीज़न जो है I hope आप सभी लोगों को पता होगा, और ये क्वेश्चन जो है आपके नेवी, एयरफोर्स और कोस्ट गार्ड इन तीनों एग्जाम्स में आ चुका है। ऑप्शंस देखिए यहाँ पर क्या-क्या दिए गए हैं, तो चिपचिपापन, लोच, टकराव या फिर पृष्ठ तनाव। तो हम सभी लोग जानते हैं कि पृष्ठ तनाव के कारण जो है वो वर्षा की बूंद गोल होती है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है? चलिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर तीन, क्या बोला जा रहा है कि वातावरण की कौन सी परत ओजोन स्फीयर भी कहलाती है, ठीक है, यानी कि which layer of the atmosphere is also called the ozone sphere. Options दिए गए हैं एक्सोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर या फिर मेजोस्फीयर। तो यहाँ पर देखिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो दिया गया है स्ट्रेटोस्फीयर, ये जो है हमारा इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होगा। ऐसा क्यों, तो इसको ध्यान से समझिए कि ओजोन परत जो है वो वायुमंडल में यानी कि एटमॉस्फेयर में लगभग 10 किलोमीटर से लेकर के 40 किलोमीटर तक फैली हुई है, ठीक है। ये परत जो है यानी कि ये लेयर, ये आपके समताप मंडल जिसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं स्ट्रेटोस्फीयर, उसमें होती है, ठीक है। और ओजोन परत की अगर बात की जाए तो इसका मुख्य काम क्या होता है कि पराबैंगनी किरणें जो होती है उससे हमारी रक्षा करना। तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्ट्रेटोस्फीयर यानी कि समताप मंडल। क्लियर है? चलिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर चार, यहाँ पर काफ़ी स्पेशल क्वेश्चन हो जाता है। ये क्वेश्चन भी जो है आपके प्रीवियस ईयर में आ चुका है। क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि ताजमहल के पीला होने के लिए निम्न में से कौन जिम्मेदार है, यानी कि which of the following is responsible for turning yellow Taj Mahal. Options दिए गए हैं potassium, carbon dioxide, sulphur dioxide या फिर इनमें से कोई भी विकल्प सही नहीं है। तो दोस्तों आप लोगों ने सुना होगा एसिड रेन यानी कि अम्ल वर्षा के बारे में, ठीक है। इसके बारे में जो है आप लोगों ने क्लास टेंथ में भी पढ़ा होगा। तो एसिड रेन की वजह से जो है ताजमहल का रंग जो है वो धीरे धीरे पीला पड़ रहा है और थोड़ा थोड़ा काला भी वो होते जा रहा है, ठीक है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, तो इसके पीछे का रीज़न है सल्फर डाइऑक्साइड। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए option number B sulphur dioxide. और सल्फर डाइऑक्साइड का फॉर्मूला अगर बात की जाए तो ये जो होता है आपका एस ओ टू, ठीक है। तो ताजमहल के पीला होने के पीछे का एक महत्वपूर्ण कारक जो है वो है आपका सल्फर डाइऑक्साइड। आपको जो है ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसको जो है मोस्टली आपको ध्यान में रखना है। देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच, यहाँ पर क्या बोला गया है कि पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे प्रचुर मात्रा में निष्क्रिय गैस कौन सी है, ठीक है। यानी कि जो हमारा एटमॉस्फेयर है उसमें पाई जाने वाली सबसे प्रचुर मात्रा में निष्क्रिय गैस कौन सी है।
ऑप्शंस दिए गए हैं हीलियम, नियॉन, आर्गन या फिर जिनॉन। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर देखिए निष्क्रिय गैस जो कि हमारी वायुमंडल में प्रचुर मात्रा में पाई जाती है, ये आपकी होती है आर्गन गैस। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर सी आर्गन। इसके अलावा आपको दूसरी गैसों के बारे में भी पता होना चाहिए और उनका परसेंट भी पता होना चाहिए कि वायुमंडल में कौन सी गैस कितनी मात्रा में पाई जाती है। तो नाइट्रोजन गैस जो है ये हमारे वायुमंडल में 78% पाई जाती है। ठीक है, इसके अलावा ऑक्सीजन गैस जो है ये आपके 21% पाई जाती है और बाकी की जो गैसें होती है वो कुल मिलाकर के 100% टोटल इसका बनता है। ठीक है, चलिए अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर छः। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन जो है एनडीए एग्जाम के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, काफ़ी स्पेशल क्वेश्चन हो जाता है। देखिएगा क्या दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो भारत में कार्यपालिका का एक हिस्सा है, यानी कि which among the following is a part of permanent executive in India. ठीक है, परमानेंट एग्जीक्यूटिव की बात हुई है। ऑप्शंस दिए गए हैं भारत के प्रधानमंत्री, किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री, भारत के रक्षा मंत्री या फिर प्रशासनिक सेवक यानी कि सिविल सर्वेंट्स। तो आप लोगों को क्वेश्चन से ही पता चल गया होगा कि इसका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पे जो है हमारा इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा प्रशासनिक सेवक यानी कि सिविल सर्वेंट्स। तो देखिए भारत में जो स्थायी कार्यपालिका का ये जो है वो एक हिस्सा होते हैं। स्थायी कार्यपालिका में कौन-कौन आते हैं, तो इसमें जो है आईएएस वगैरह की जो सिविल सर्विसेज जो होती है वो सेवाएं आती है। ठीक है, इसके अलावा जो आपके स्टेट पीसीएस होते हैं वो भी इसके अंडर ही आते हैं। क्लियर हो गया। चलिए अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन। यहाँ पर भी काफ़ी स्पेशल क्वेश्चन है। क्या बोला जा रहा है कि कौन सा लेंस सामान्यतः उसके ऊपर गिरने वाले प्रकाश को अंदर की ओर मोड़ता है। ठीक है, यानी कि ऐसा कौन सा लेंस है जो कि उसके ऊपर गिरने वाली लाइट को अपने अंदर की ओर मोड़ता है। ऑप्शंस दिए गए हैं उत्तल, अवतल, समतल उत्तल या फिर बेलनाकार। तो देखिए जो उत्तल लेंस होता है वो अपने ऊपर गिरने वाले प्रकाश को अंदर की ओर मोड़ता है। ये क्या करता है, तो ये जो है जो आने वाली किरणें होती है उनको एक बिंदु पर केंद्रित करता है। ठीक है ना, तो इसके लिए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उत्तल लेंस। इसलिए जो है इसको अभिसारी लेंस भी कहा जाता है। ये जो है क्वेश्चन आपका यहाँ से भी बन सकता है कि इसे जो है अभिसारी लेंस क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये जो है आने वाली किरणों को एक बिंदु पर केंद्रित करता है। ठीक है, चलिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर आठ, और यहाँ पर क्या बोला गया है कि स्नेहक वह पदार्थ होते हैं जो कि, ठीक है, तो स्नेहक यानी कि ल्यूब्रिकेंट्स। तो ल्यूब्रिकेंट्स क्या होते हैं, तो ल्यूब्रिकेंट्स ऐसे पदार्थ होते हैं जो कि दो गतिशील सतहों के मध्य में लगाया जाता है। ठीक है, जिससे कि क्या होता है, घर्षण को कम किया जा सकता हो। ठीक है, तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए हो जाएगा रिड्यूस फ्रिक्शन, यानी कि घर्षण को कम करने वाले जो होते हैं उनको हम लोग स्नेहक या फिर ल्यूब्रिकेंट्स बोलते हैं। दोस्तों इस वीडियो में जो है मैं आपको 10 से 15 क्वेश्चन करवाऊंगा, तो आपको वीडियो को एंड तक जरूर से देखना है और आज आप लोगों को एटलीस्ट ट्राई करना है कि आप लोग इसमें 10 से प्लस स्कोर जरूर से करें। ठीक है, चलिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर नौ।
क्या बोला जा रहा है कि हरा थोथा यानी कि विट्रियल का रासायनिक नाम क्या होता है। ऑप्शंस दिए गए हैं ferrous sulphate, ferric oxide, ferric phosphate या फिर फेरिक हाइड्रोक्साइड। तो देखिए हरा थोथा यानी कि विट्रियल जो होता है इसका रासायनिक नाम होता है फेरस सल्फेट। ठीक है, तो फेरस सल्फेट कहाँ पर दिया हुआ है? ऑप्शन नंबर ए में। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा option number A, ferrous sulphate. इसका जो है सूत्र भी पूछा जा सकता है यानी कि फॉर्मूला, तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका F E S O four. ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। काफ़ी बार जो है आपको केमिकल फॉर्मूला दे दिया जाता है, नाम नहीं दिया जाता। ठीक है, और इसका यूज़ क्या होता है? तो इसका यूज़ जो है वो मेडिकल्स में किया जाता है, यानी कि चिकित्सा कार्य में किया जाता है। ठीक है, ये भी आ सकता है, तो ये भी आपको ध्यान रख लेना है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर दो, और यहाँ पर क्या बोला गया है कि अल बरूनी द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या है। तो टेंथ क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि what is the name of the Arabic book by Al Biruni. तो अल बरूनी के द्वारा लिखी गई जो पुस्तक है उसका नाम क्या है? किताब उल हिंद। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, किताब उल हिंद। अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्या बोला गया है कि भारत में कौन सा राज्य जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है। नेवी एमआर एग्जाम में आ चुका है, तो आपके डीबी एग्जाम के लिए भी काफ़ी स्पेशल हो जाता है। अब जूट क्या होती है? तो जूट एक रेशेदार फसल होती है जिससे कि बोरे, रस्सियाँ, कपड़े वगैरह बनाए जाते हैं। ठीक है, और इसकी जो खेती की जाती है ना, यानी कि जूट की जो खेती होती है उसके लिए एक टेम्परेचर चाहिए होता है। ठीक है, जो कि सब जगह पे मेंटेन नहीं होता है। तो इसके लिए जो है 25 डिग्री सेल्सियस से लेकर 35 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर चाहिए होता है। और वर्षा भी जो होती है वो आपके 100 से 200 सेंटीमीटर की औसत वर्षा चाहिए होती है। तो जूट उत्पादन का सबसे बड़ा राज्य जो है भारत में कौन सा है? तो ये है पश्चिम बंगाल। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हो गया। चलिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर बारह, क्या बोला गया है कि एक पतली तार जो कि बल्ब से प्रकाश देती है क्या कहलाती है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाया गया है। ठीक है, यहाँ पर आंसर बहुत ईजी है लेकिन क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाया गया है। तो वो पतली तार जो कि बल्ब के अंदर होती है और जो कि प्रकाश देती है। ठीक है, ऑप्शंस दिए गए हैं टर्मिनल, टिप, स्रोत या फिर फिलामेंट यानी कि तंतु। तो देखिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो करेक्ट आंसर हमारा इस क्वेश्चन के लिए होगा ऑप्शन नंबर डी, फिलामेंट। ठीक है, बल्ब में पतली तार जो कि प्रकाश देती है वो तंतु या फिर फिलामेंट कहलाती है। और फिलामेंट का गलनांक जो है वो कितना होता है? ये होता है आपका 3500 डिग्री सेल्सियस। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसका निर्माण किससे करते हैं? तो इसका निर्माण जो है वो टंगस्टन से होता है। ठीक है, टंगस्टन।
अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह क्या बोला गया है कि निम्नलिखित में से किसने गदर पार्टी की स्थापना की। ये क्वेश्चन जो है मैंने टेलीग्राम में काफ़ी बार करवा रखा है, तो काफ़ी लोग जो है अभी भी इसका गलत आंसर देते हैं, तो यहाँ पे जो है आज आप लोग क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। तो एक नवंबर 1913 को जो है अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में लाला हरदयाल द्वारा जो है गदर पार्टी की स्थापना की गई थी, ठीक है, लाला हरदयाल। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शन नंबर डी, लाला हरदयाल के द्वारा जो है वो गदर पार्टी की स्थापना की गई थी। कहाँ पर? अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में, ठीक है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यहाँ पर जो है आप लोगों को देखिए आपके एग्जाम में महत्वपूर्ण दिवस, नृत्य वगैरह से यहाँ से जो है एक दो क्वेश्चन बनते हैं, तो इनको जो है आप लोगों को नेग्लेक्ट नहीं करना है, ज़रूर से इनको चेकआउट कर लीजिएगा। यहाँ पर क्वेश्चन में बोला गया है कि निम्न लोक नृत्यों में से कौन सा राजस्थान के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है, यानी कि ऐसा कौन सा लोक नृत्य है जो कि राजस्थान से रिलेटेड है। ऑप्शंस दिए गए हैं विधि, गेर, रऊफ या फिर झोरा। तो देखिए यहाँ पे जो है हमारा इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गेर। देखिए राजस्थान के लोक नृत्य कौन कौन से हैं, तो बम नृत्य, गेर, गौरी, घूमरा, ये जो है वो राजस्थान के लोक नृत्य हैं। इन टॉपिक्स को जो है मैंने आपको पहले ही कवर करवा दिया है, तो अगर आप लोगों ने अभी तक चेकआउट नहीं किया है तो जीके के प्रीवियस वीडियोस चेक कर लीजिएगा। जीके भी जो है आपके एग्जाम में पाँच मार्क्स की आएगी, तो आप लोगों को वहाँ पे ट्राई करना है कि एटलीस्ट आप लोग सबसे ज़्यादा स्कोर वहाँ पे करें, क्योंकि जो है आपके एग्जाम में एक एक मार्क्स जो है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, ठीक है। अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह, यहाँ पर क्या बोला गया है कि विमानों की ऊंचाई मापने के लिए कौन सा यंत्र का उपयोग किया जाता है, यानी कि which instrument is use to measure altitudes in aircrafts. Option दिए गए हैं एक्टिनोमीटर, सीलोमीटर, एक्सेलरोमीटर या फिर अल्टीमीटर। तो यहाँ पे जो है करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, अल्टीमीटर, ठीक है। अल्टीमीटर जो होता है ये आपके विमान की ऊंचाई मापने के लिए काम में लिया जाता है। अब देखिए दूसरे की अगर बात की जाए तो सीलोमीटर जो है ये क्या करता है, तो सीलोमीटर बादल की सतह से ऊंचाई और गहराई को मापता है, ठीक है। और एक्टिनोमीटर जो होता है, एक्टिनोमीटर ये क्या काम करता है, तो एक्टिनोमीटर जो है सूर्य की किरणों की तीव्रता को मापता है, ठीक है। और एक्सेलरोमीटर होता है ये वाहन की गति को मापता है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को सारे क्लियर हो गए होंगे। अब देखिए दोस्तों आज जो है क्वेश्चन फॉर you में एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, जैसा कि हमेशा आपके लिए एक क्वेश्चन होता है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताना है। तो क्वेश्चन फॉर you में आपके लिए क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग है, यानी कि which one of the following is an electromagnetic waves.
ऑप्शन दिए गए हैं अवरक्त किरणें, अल्ट्रासोनिक तरंग, ध्वनि तरंग या फिर कैथोड किरणें। तो इस क्वेश्चन का जो भी राइट आंसर होगा आप सभी लोगों को नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। I hope आप लोगों को सभी क्वेश्चन जो है समझ में आ गए होंगे और आज जो है आप लोगों का स्कोर टेन प्लस ज़रूर से रहा होगा। ठीक है, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।